कि नमस्कार राम-्राम आदाव सश्रेकाल रादे-रादे तो आज हमारा एक important state है आस्थाम है चीजी बड़ा state है 20-22 location बताऊंगा important important दो waterways नेशनल waterways 2 और नेशनल waterways 6 जो कि परपोस ए और आसाम को हम तीन बाग में डिवाइड करते हैं ठीक है जी और नौर्थ जाना है तो आसाम होके ही लाइक बनता है जाना गोहाटी होके चले जाओ और नाचर परदेश के लिए तो आसाम होके जाना ही पड़ेगा और बाकी आप फ्लाइट ले रहे तो बाय कोलकता और फिर आप जा रहे हो वहाँ पर मनिपूर मिजौरम लेकिन आसाम के लिए आप गोहाटी और इंपोर्टेंट प्लिस क्या है जैसे काजी रंगा हो गया जी माजोली आइलेंट भाई माजोली आइलेंट बहुत बढ़िया चीज़ है चलो लाज बात करते हैं अभी आसाम की तो आस किन सी लोगते है नौर्थ कचार अरिया जो है ठीके चीज़ तो पहला तो फुक्त साम किस कि स्टेट को बोर्डर खर रहा है यह फटाफट कमेंड में दो कितने स्टेट को बोर्डर करता है असाम और कितनी कंट्री को बॉर्टर करता है बही कंट्री में जैसे बांगलादेश हो गया बुटान हो गया मियनमार को बॉर्टर करता है कि नहीं करता ठीक है जी नेपाल को बॉर्टर करता है कि नहीं करता यह असाम है ठीक है कंट्री आ गया गही दो बुटान एंड बंगलादेस बांगलादेश को यहां पे भी बॉर्ड़ कर रहे हैं बुटान एंड बांगलादेस स्टेट देखलो नाला को कर रहा है अनलमनाचर पडेश को कर रहे हैं यहां पे नागर तो यह अरणाचपदेश नागल लेंड मनिपूर मिजोरम त्रीपूरा मेघाले सब के साथ बाउंडरी है आसाम की आप फटा-फट कमेंड में लिख दो इंडिया को कौन सा स्टेट है जो मैक्सिमम मलब जाज-जादा दूसरे स्टेट को बॉर्डर करता है अच्त मैंने बात किये कि आसामम तीन भाग बें डिवाइड लख है एक तो यह परम॥ुत्रा वेली वाले इरिया का प्रम॥ृत्रा वैली इसको आप साम वैली भी बोलतें कि गसवी दूसरे एरिया जो गया अपना लाल कलर से या इस से इस कलर से बताता हूं यहाँ को कारवी ये तंडख़ेंब एन सी आईं सी ले नोर्थ कचार से इन सीचें पिर गिंजन बरां वेल्ज संट्रारा मुझा म्हां दीं सुर्व जाती है अब आता है सबसे पहले इंपोर्टेंट चीज़ है काजी रंगा नेशनल पार्क काफी बार नियूज में सुनाओगा फ्लड के टाइम में वन होंड राइनोसिरस मिलते हैं यहां पर ठीके जी रहां वन होंड राइनोसिरस पूरी दुनिया में पूरे अर्थ के उपर जितने वन होंड राइनोसिरस है उसका टूथर्ड सिर्फ काजी रंगा में मिलता है तो काजी रंगा क्या है इस वोम तू थर्ड ओफ द प्ले आद पोपलेशन वन होंड राइनोसिरस और क्या करना गुहार्टी से गाड़ी उठाना और जाना काजी रंगा बाई रोड बाई गोड मज़ा आ जाएगा अगर आपने ये बाई रोड ट्रिप कर लिया तो ठीके जी तो किया नैसल पार्क इस ओल्स वर्ल्ड हैरिटेस साइट एंडे मेजर हाइलाइट्स ओंदा अस प्लाइंग स्कॉर्ल तो यह सब मिलता है यहां पर तो वाट इस इंपोर्टेंट वन होड राइनो सीरस काजी रंगा अच्छा आसाम में न दो बाईस्वे रिजर्व हैं जो की आसाम में मानस और दिब्रूस एक हुआ काजी रंगा बहुत ही पोपुलर नैसनल पार्क है बट काजी रंगा जो है वो बाईस्वे रिजर्व नहीं है ठीक है जी अब नेक्स आता है हमारा मानस नैसनल पार्क बोलो या मानस बाईस्वे रिजर्व बोलो और यह कहा है कि जी मानस एक रिवर है मानस जो की बुटान से होके आती है मानस रिवर और बरहम पुत्रा में आकर मिल जाते है तो बुटान में रोयल मानस नैशनल पारक और अपना आसाप में जो कि- नैशनल पार्क बोलो यह मानस वाइस्वेचियर रिजर्ब मानस वाइस्वेचर रिज़र्व का पार्ट है बढ़ा ही एलिए विच एए-वीच यूनशकॉ नेश्चिवल वल्ड है एक तो है जी तो मानस बाइस वे रिजर्फ यह भी अपना एक टूरिस प्लेस बन जाते है जाने के लिए को काजिरंगा मानस और आसाम को हमने किया थीन बाग में डिवाइड एक ब्रहंपुत्रा वैली वाले एक सेंट्रल हाई लेंड बोलो या प्लेटियों जहां कार भी हो गया आपका और नौर्थ कचार हिल्स वह वाला एरिया हो गया और साउथ में होगी बराक वैली ठीके साउथ मतलब तरिपूरा मिजोरम मनिपूर के साथ बोर्डर करता हो वह एरिया जहांसे बराक रीवर निकल रही है ठीक है अच्छा जी गोहाटी में जो है कामक्या टेंपल जरूर जाना आपने इतनी पोस्टी वाइब आती है घजब आप क्या करोंगे गोहाटी से थोड़ा सा बहार थोड़ा सा हिल्ली एरिया के उपर है वह हिल का नाम कहीं जी नीला चल हिल्स पूछ ले वेर इस नीला चल लेल्स तो जो कामक्या टेंपल है वो निला चल हिल्स के उपर है इट इस वन अफ फिफ्टी वन सक्ती पीठी इंडिया वहां पर जाके कैरी से माइत मैथ मैथोलोजी है तो प्रोटेक्ट डिवोटी फ्रॉम एविल आईज इट्स पॉप्लर इंदा फेमस टूरिस प्लेस इंदा आउट तूरिस्ट अलाइक ओंटू इट्स अमेजिंग यहां पर ना तांत्रिक विद्या वगेरा कुछ सुनने में आता है कि तोड़ा सा तांत्रिक एड़रेशन लोकेटीड एटो नीला चल हिल्स तो यह हो गया जी कामक्या टेंपल जो कि आपका पड़ता है गोह भी आते हैं जोग रफर भी आते हैं तुरिस्क्ञ हैं देखने के लिए обыч में पड़ते हैं नियागड़ा वाटरफाल मन करते हैं नियांगे लोगों को मत ही देशों के बीजस्टार इवराइब से लिए लाट लँए स जो रिवर है रिवर के कोर्स रिवर के रस्ते के बीच में आइलेंड बन जाते हैं और ये बहुत बड़ा है एक सैप्ट डिस्टिक बना हुए पुटर डिस्टिक हुए जिस ने भी शुन लिया मजोली वो कभी भूलता नहीं है तो माजोली तो बड़ा हो गया दुनिया का सबसे चोटा रिवराइन आइलेंड वो भी आ साम में है वो है उमानन्दा देखते हैं यह राची उमानन्दा इट इस दा स्मोल इस रीवराइन हाइल है ओके जी मजा आएगा जाएंगे पिक्निक बनाया बापिस स्मोल स्रीवराइन है उमानन्दा याद रखने अपने माजोली जो गया वो लाटज्य रीवराइन हो गया तो यहां पर वाइड लाइफ सेंच्रिया पोवित्र वाइड लाइफ इसका बजट की दिक्कत और जिसको वान पॉन्पन राहे नॉसेरस देखना है या टाइम की दिक्कत हो मैं गया था गौहाटी से में गया ता मेगाले गूमने मेरे दोस्त है राम सिंह तो उसके साथ मेल् तो उसने बड़िया आरेंजमेंट कर रखा था मेरे ट्रिप का मेगाले जब कवर करांगा सारी चीज़े बताऊगा तो मैंने बोला पभी मेरे को काजी रंगा तो जाना है मन्ता काजी रंगा जाने का बोला तुझे वान हों राइनोसिरस देखने हैं तू ऐसा काम कर टाइम भी बच जाएगा बाद में देख लिए कभी काजी रंगा बाय रोड जाई हो तो अभी तो चल ऐसा कर गोहाटी के पास में एक घंटे का रसता है पुवित्र वाइल लाइफ सेंचुरी वहां होया और गरंटी मैं देता हूं राइनोसिरस दिखेंगे मैं मतलब यह था कि क् आप क्या अगरते हो आप इतने दूर गूमने जा रहे हो और आप जिस चीज की देखने की इच्छा है कि वर्णों राइनोसिरस आपने देखना है और वो ना दिखे फिर तो आपको काजी रंगा ही जाना पड़ेगा वोला गरंटी लेता हूं वर्णों राइनोसिरस पोव से लिए पोवित्रा और ब्रिड गराउंट है मलबirm Industry गाढ़ी से निकलते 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 तो गोघाती से होते हुए पोवित्रा पहुंचना था हमके कंसे पांसे बज़े कंड़े पोवित्रा वाइं याई लाइफ सेंचरी दिखे चेतं कंसे में घूम तो अगले दिन फिर क्या किया ऐसे ही एलिफेंट सफारी की जहां पर वह एलिफेंट लेके जा रहे थे तो जी पोवित्रा भी जा सकते हो आप सिच्वेटिड लोकेटिड ओन दा इस्टन हिमाल्यास फोटिल पार गिव्जिव नॉट ओनली दा चांस तु स्पोर्ट वन ओव दा कंट्रीज रेरेस्ट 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 वर्ट स्पीसिस तो अगर आपने देखने है तो आप प पुवित्रा में मैं गरंटी लेता हूं दिखेंगे क्योंकि डैंस्टी इतनी जादा है और पुवित्रा वाइलाइफ सेंचरी जाने से पहले ही दिख जाएंगे पक्का फिर आता है जी अपना एक ओरिंग नैस्नल पार्क इसको मीनी काजी रंगा भी बोला जाता है आझे nuc now के अगर सबसे बढ़ी Δिक्कत किए इंदुस्तान में इसका नाम रख भूआ राजिव गांधी औरिंग नैस्नल पार्क है एक है मुंबई मेश जय गांधी नैस्नल पार्क क्या इस्विल प्ट इप सिविल सर्विस लिए महात्मा गांदी नेशनल पर लोको लोको नोगन से सब और महात्मा गांदी को सबक्र Americas तो आइडिया कि भाही कहीं पर राजीव गांदी कहीं पर संजे गांदी कहीं पर मातमा गांदी नरेंदर मोधी इसको बोलता है मीनी काजी रंगा अमंग अधर असाम प्लेसे विजिट टूदा और राजीव गांदी पार्ट को इटली होंदा नदन शोर ब्रहंपुत्रा अच्छा आपको एक चीज़ बताता हूं यह जी आपकी भ्रहंपुत्रा रिवर ऐसे हैं तो ब्रहंते हैं मोई यह पर ब्रहंपुत्रा रिवर ऐसे अर्प्रेंग नमें गालीत की तरफ हो लिए यहां पिढिना नशीरंगा साउथ भॹॉह आप और नेशनल पॉर्ण जा सकते हो इसको मीनी काजीरंगा बोला जाता है नेक्स जो आता है अपना मनं भटा चुकों आइलन्ड है अच्छ यह रामसर साइट नीर घौहाटी रामसर मैं स किता रामसर वै कौन्स लेंड़ साइडिक बता देशिव से बना है व yr चुछ दौटर मतलब एक वै जो आपको मदलंब जील में समदर में समदर का पानी हो गया घारह जील का पानी हो गया यह मेटा इसाज नेはい Lot इस फ्रेशही वाटर में अलग More वाटर मयं अलग तरह की स्फीसिसेजम है अलग अलग मिलती है यह होगए टार इस्टेश्य ऐंड लैंड के उपर हमें अलगतर है की एनिमल्स फ्लोरा फोना एनिमल्स ट्री स्पीसिस तो यह सब चीज़े अलग-अलग मिलते हैं तो जब यहां पर वोटर और लैंड का मलब एक कंबिनेशन मिलता है वहां पर हमें तो यह वैक लेंड के मिलता है मिक्षर वहता है वैट लेंड कैलेग हो सकती है कोई ठीक है यह कोई समुद्ला और लगून हो गया चैनल के वैक मॉटर है समदर का पानी अंदर तका रहे है उसको बैक वोर्टर बोला जाता है लोकल लेंक में कैयाल तो वह बीच्ट वैट लेंड है अपना तो और यह पानी तो हमें mixture of terrestrial and aquatic ecosystem मिलता है तो इसी तरह से दियोप और भील हिंदी में लेक को जील बोला जाता है तो एसमीज में भील बोला जाता है तो ये जील दियोप और भील गोहाटी के पास है तो ये रामसर वैटलेंड साइट है असाम की क्या होता है किसी भी वैटलेंड में अगर degradation हो रहा है degradation कैसे होता है जी किसी भी reason से natural reason भी हो सकता है जैसे शिवालिक के आस-पास क्या है siltation की problem आती है siltation क्या मलब erosion हो रहे है erosion से क्या हो रहा है lake में क्या हो रहा है siltation सिल्ट आ रहे हैं और उससे क्या discharge आप उसमें लेक में डाल रहे हूँ तो यह जो रामसर कंवेंशन हुई थी वो क्या कहती है कि जो वेटलेंड है हमें यह नहीं कि उसको यूज नहीं करना बट हमें उसका sustainable use करना है ऐसे यूज बावर से जो मेंशे करते अरज पूल्यूट जादा कर रहे हैं और cleaning self-cleaning mechanism है वो पीछे रहे गया और हम इसको degrade ना करते है sustainable development की बात करता है अपना रामसर convention तो जहां जहां पर pollution जादा हो गया जहां जहां पर degradation जादा हो रहा है तो उनको फिर हम क्या करते है रामसर वैटलेंड साइट बोल देते हैं फिर हम उनका खास ध्यान रखते हैं तो यहां पी आप जा सकते हो बट गंदगी मत बचाना देखना इंज्वाए करना आना अंजी गोहाटी में एक क्या है ना पुबतर रिवर की मतलब बरहंपुथ्रा रिवरे पर आपको अम हम्धार मना छोटे च्छोटे जहाद जो है जैसे वह में भी मिलते हैं तो उसे नाइट को यह जो स्पेस ओडेसी है तो यहां पे भी आप विजिट कर सकते हो तूरिस प्लेस है गौहाटी में नेक्स आजी नामेरी नैशनल पार्क आसाम में पढ़ते हैं नामेरी औरनाचर पादेश की साइड बनता है फुके फुके पी एक हुआई वाइड लाइफ सेंचरी अनाचर पादेश तो यह नामेरी नैशनल पार्क भी आप जा सकते हो इस्टन हिमाल्यास की बात कर रहे हैं वैस्टन हिमाल्यास तो अपना होगे जम्मू कश्मीर लद्दाक उत्राखंड ठीक है जी यह और इस्टन हिमाल्या नामेरी बढ़ नेक्स आता है जी आंफ लोंग लेक आपका सेंट्रल आस्म में पड़ता है और प्रहूर्फ लण लेक है तो आपने क्या करना है जो एक नदन पार्ट जो भर्मपुत्रा वैली वाला इरिया तीन-चार दिन तो यहां लगाने है दो एक दिन सेंटरल असाम में एक दो दिन सदना साम में और फिर वहीं आज पास से आप मलब एक अधा स्टेट और गूम सकते हो और फिर दिल्ली बाप जिट करता है बट नैच्रल ब्यूटि मज़ा आएगा देखने में यहीं पर कहा कि यह मेगालया प्लैट्यू गारो खासी जैनतियां जो फिल्ट होंगे वह सील में है यह हमाल्या का पार्ट नहीं यह है प्र प्र पैनिसला प्लैट्यू रिजन का अर्यां पर हमारा ठीक है यह हमाल्या सकते हैं इसको प्नि प्र और हिमाल्या सको सेपरेट करती दो इस नोर्थ कचार हिल्स बहत्रीन टूरिस प्लेस नॉर्थ का चार हिल्स यहां पे तो वो क्या गड़ रहे है वो पीप है पैंसला प्लेटियू रिजन और हिमाल्यास को सेपरेट कर रही है ठीक है हम देखते हैं अब कार्भी एंग लॉंग प्लेट्यू इस एन एक्स्टेंशन ओफ इंडियन पैंसल प्लेट्यू जो पीप्यर की बात की थी इंदासाम नॉर्थ इस्टन स्टेट ऑफ इंडिया इसी मैक्सिमम्म रेंफोल्ड फॉम्द साउथ विस्स समर मांसुन जब मांसुन की बात करेंगे मैं स्टार्ट होता है जून जुलाइ अगस्ट सेटमबर तक बारिक होता है एक बात में पिर अक्टूबर नुम्मबर दिसमबर में काफी लोगों को पदा नहीं तमिलाडू में चैन्नाई में दिसमबर में फ्लड आजाता है कई बार तो उसका रीजन के नौर्थ इस एक नौर्थ इस मांचुन भी है हमारे हां फ्रॉम जून थो सेप्टेम्बर तो यह कार भी एंगलों यह सेंट्रल असाम वाला पार्ट हो गया ब्रह्मपुत्रा वैली कार भी एंगलों नीचे बंढती है हमारी ब्राक वैली एक बाइस्वर रिजर बोल चुका हूं दिब्रु सेकोबा नैशनल पार्क बाइस्वर रिजर्व है तिन सुक्या डिस्टिक बाइस्वर इसरी जुलाई 1997 विद एन एरिया उफ 765 किलोमेटर स्क्रेर ठीके जी दिब्रु सेकोबा भी जाना बनता है अच्छा जी दिख बोई ओयल सीटी रिफाइनरी त्री गार्डन टी गार्डन स्वरी टी गार्डन लोकल पॉइंट इन थी सुक्या डिस्टिक रूड वास्टिस्कोवर तो यहां रिफाइनरी अपनी डिग बॉय में यहां पर यह आपनी बाराकर की वार्द जो कि अपना यह नागल लेंट इस पर ब्रह्म पुत्रा पे नैशनल वोटर वेल्स टू सद्या टू डूब्री नैशनल वोटर वेल्स इस पर बराक रिवर पर प्रपॉस्ट वन तो यह बराक वेली वाला ही इरिया भी बड़ी है बराक रिवर फ्लो नाइन हंडर किलोमेटर थू दा स्टेट ऑप बनीपूर नागा लैंड मिजोरम आसाम इन इंडिया इंटु दे बेयो बेंगाल बाय बांगलादेस लेंथ 520 किलोमेटर इस इन इंडिया 31 किलोमेटर ओ इस नेविगेबल पार्ट इन इंडिया 121 किलोमेटर बिट्विन लख्षी पूरेंट भांगा डिकलेड़ेस नेशनल वोटर वेज इस प्रिपेर कर लेना क्योंकि हमारे यूपीस के लिए बहतरीन कोश्चन बनते हैं नेशनल वोटर वेज वान टो त्री पॉर फाइव सि ठीक है तो यह आइडिया हमारा इस लख्षी पूर्ट भांगा डिस नेशनल वाटर वेज शिक्स अच्छा पीडियेफ आपको मिल जाएगी टेलिग्राम चैनल पर जोग्राफी मैपिंग बाया मिद्गक नेक्स बताऊंगा मिघाले क्योंकि खुदी गया हूँँ खासी ही तो एक्स्प्लोर की हुई है मोगा लगा गारो हिल्स भी जाओंगा तो नेक्स आइविल कवर मिघाले देंतरी पूरा फिर हम आएंगे साउथ इंडिया में वैस्टन घाट कवर करते होएं ओके जी आसाम रास्तान है उसका डेजर्ट वगएरा तो हर स्टेट को हम कवर करत आएंगे अपनी भारादर्शन सिर्यस में उसके बाद देखेंगे वर्ल्ड टूर के बारे में ओके जी चलो बाइबाइबाइट तन्यवाद